Hello friends, welcome back to my channel Mona Jai kitchens. Friends, आज हम बनाने वाले हैं व्रत की ऐसी रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होगी खाने में और पौष्टिक होगी। ये व्रत में आपको फुलफिल रखेगी, आपका पेट दिन भर भरा रहेगा। तो आप इसी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना चाहेंगे। चलिए मैं आपको इसे बनाने की रेसिपी बताती हूँ। फ्रेंड्स, बहुत कम समय में सिर्फ 5 मिनट में ये रेसिपी बनके तैयार हो जाती है। इसमें साबूदाने को बहुत ज़्यादा टाइम लगता नहीं है भिगाने के लिए। आप 1 घंटा भिगाकर भी साबूदाने की इस रेसिपी को बना सकते हैं या फिर कच्चे साबूदाने को भी आप डायरेक्टली बना सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है रेसिपी और बहुत कम समय में व्रत में जल्दी से झटपट से बनने वाली रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करिएगा, शेयर भी करिएगा। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साबूदाने, यहाँ पे मैंने छोटी वाली साबूदाने ली थी, अगर आप चाहें तो मीडियम साइज़ वाले भी ले सकते हैं। तो इसे मैंने सिर्फ 1 घंटा पानी में भिगोया है। आप चाहें तो डायरेक्टली कच्चा साबूदाना भी ले सकते हैं, उसमें ये रेसिपी 10 मिनट में बनेगी। और अगर आप पका हुआ साबु भीगा हुआ साबूदाना लेते हैं तो ये रेसिपी थोड़े कम समय में बन जाती है, बस इतना ही फ़र्क है। तो 1 घंटा भीगे हुए साबूदाना को मैंने यहाँ पे ले लिया है, एक बाउल। आप क्वांटिटी अपनी ज़रूरत अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद अब हम इसमें कुछ चीज़ें डालेंगे, जैसे कि आलू, टमाटर और हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने एक आलू लिया बड़े साइज़ का, 2 टमाटर लिए, हरी मिर्च। तो इसे हम पहले आलू को कट कर लेते हैं क्यूब्स में, ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे, आप अपने पसंद के अनुसार साइज़ आलूओं का कट कर लें। आलू के बिना तो ये रेसिपी अधूरी है और टमाटर से इसमें बहुत ही अच्छा सा टेंगी टेस्ट आता है। तो टमाटर भी ज़रूर डाल लें अगर आप व्रत में खाते हैं तो, अगर नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। वैसे टमाटर आप व्रत में डाल सकते हैं क्योंकि टमाटर भी एक तरह का फ्रूट ही है, सब्जियों में इसे नहीं गिना जाता। तो इस तरह से हमने पहले आलूओं के पीसेस कर लिए हैं अच्छी तरह से। और यहाँ पे हमने 2 टमाटर लिए थे, तो टमाटरों के भी हमें पीसेस कर लेने हैं। एक साइड कर देंगे हम आलूओं को और इसे भी हम कट कर लेंगे। रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत कम समय में बन जाती है फ्रेंड्स। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर भेजिएगा मेरी रेसिपी को। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले मेरे हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे फ्रेंड्स। अब हम इसमें हरी मिर्च भी काट लेंगे। हरी मिर्च बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर देती है, इसमें एक तीखापन, एक चटपटापन जो कि व्रत में खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है।
साथ में आप इसके चाय बनाकर ले सकते हैं। तो इस रेसिपी को अगर आप खाएंगे व्रत में, आपका पेट जो है काफ़ी टाइम तक, लंबे समय तक भरा हुआ महसूस होगा। तो यहाँ पे मैंने एक ही हरी मिर्च डाली है, ज़रा तीखा मैं इसे नहीं बना रही हूँ। चलिए अब देखते हैं आगे इसमें हम करी पत्ता ऐड कर लेंगे, क्योंकि करी पत्ता का फ्लेवर जो साबूदाने के खिचड़ी से बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। मैंने यहाँ पे यहाँ पे एक बड़ा चम्मच ऑयल गरम कर लिया, उसमें मैं आधा कटोरी डाली मूंगफली के दाने। मूंगफली के दाने को स्किप बिल्कुल ना करें, ये बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है। अगर आप नहीं खाते तो स्किप करें, अगर खाते हैं तो ज़रूर से डालें। ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा पौष्टिक होती है व्रत में खाने से, इससे हमारा पेट बहुत देर तक भरा रहता है। तो हमने सबसे पहले फल्ली दाना को फ्राई करके निकाल लिया। उसके बाद हम डाल रहे हैं इसे और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसमें डाल देंगे हम थोड़े से काजू फ्राई करके। आप यहाँ पे किशमिश भी ले सकते हैं ज़रूरत अनुसार, थोड़ा सा मीठा फ्लेवर भी बढ़िया सा आ जाएगा। अब हम इसमें डाल रहे हैं कटे हुए आलू, उसी तेल में हम डाल रहे हैं। इसमें हमने आलूओं को ढाकना नहीं है, अच्छी तरह से ओपन में ही फ्राई कर लेना है। जब ये अच्छी तरह से गोल्डन हो जाए तो इनमें एक अच्छा सा सौंधापन, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। और अगर हम इसे ढक देते हैं तो फिर ये उबले हुए आलूओं की तरह हो जाता है। आलू को साइड में करें, इसमें डाल दें आधा चम्मच जीरा और अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और करी पत्ता। अगर हम शुरुआत में ही हरी मिर्च, जीरा, करी पत्ता डाल लेते वो सभी चीज़ें जल जाती। और उसके बाद हम टमाटर ऐड करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब हम डाल देंगे इसमें सेंधा नमक, उपवास वाला नमक आधा चम्मच। बाद में हम और भी नमक ऐड करेंगे, अभी सबने सिर्फ आलूओं के लिए डाला है। और जो हमने एक बाउल इसमें रखा था साबूदाना भीगा हुआ, उसे हम ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें ऊपर से और नमक डाल रहे हैं थोड़ा सा। इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें पानी डाल दिया है। अगर आप इसमें एक बाउल साबूदाना ले रहे हैं तो दो बाउल पानी डालिएगा। अब हम इसमें डाल रहे हैं मखाने। मखाने बहुत ज़्यादा कैल्शियम से भरपूर और हेल्दी होते हैं, बहुत ज़्यादा तक हमारे पेट को फुलफिल रखते हैं, पेट भरा हुआ महसूस होता है, इसलिए हमने इसमें मखाने भी ऐड कर लिए हैं। अब हमें इसे तीन से चार मिनट पकाना है बस, और तीन चार मिनट में ही हमारी साबूदाना की यमी सी रसेदार खिचड़ी बनके तैयार हो गई है। आप इस स्टेज पे धनिया पत्ती से गार्निश भी कर सकते हैं। अगर आप कच्चे साबूदाना को लेते हैं तो चार पाँच मिनट और एक्स्ट्रा आपको पकाना पड़ेगा, बट कच्चे दाने के साबूदाने की भी ये रेसिपी बन जाती है। आप डायरेक्टली बिना भिगोए भी इस रेसिपी को बना सकते हैं।
तो यहाँ पे हमारी खिचड़ी बनके तैयार हो गई है। ऊपर से अब हम ऐड कर लेंगे मूंगफली के दाने और काजुओं को जो हमने फ्राई करके रखे थे। लास्ट में ही इसे ऐड करना है ताकि इसकी जो क्रिस्पी है वो बनी रहे। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमारी बन के तैयार हो गई है व्रत वाली खिचड़ी, रसेदार खिचड़ी। आपने बहुत बार सूखी खिचड़ी बनाई होगी, बहुत सारे लोग को वो खिचड़ी पसंद नहीं आती है, सूखी सूखी हो जाती है। तो इस तरह से आप लिक्विड वाली खिचड़ी बनाते हैं तो बहुत ही एक मज़ेदार सा टेस्ट आएगा और एक नया ट्रायल होगा आपका। ये बहुत ही ज़्यादा यमी लगती है, ट्रायल ज़रूर करिएगा। बहुत कम समय में अगर आप वर्किंग है और आपने फास्ट भी रखा है तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, फटाफट से बन जाती है, बिना भिगोए भी आप इसे बना सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया, इसके पहले भी मैंने व्रत की ढेर सारी रेसिपीज़ अपने चैनल पर डाली है। उन सभी रेसिपीज़ के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, जहाँ से आप चेक कर सकते हैं मेरी रेसिपीज़ को। आपको वहाँ पे सारी रेसिपीज़ व्रत की मिल जाएंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सर्व कर दिया हमने खिचड़ी को। आप इसे बनाकर टिफ़िन में भी ले जा सकते हैं, अगर आप ऑफिस वाले हैं तो आप इसे बनाकर अपने साथ में लंच बॉक्स में भर के ले जा सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगे हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा मेरी रेसिपी को। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। मेरी रेसिपीज़ डेली 12 बजे अपलोड होती है मेरे चैनल पर, आप चेक कर सकते हैं। कुकिंग की रेसिपीज़ ढेर सारी मेरे चैनल पर अपलोडेड है, आप उसे जाकर ज़रूर देखें। रेसिपी अच्छी लगेगा तो लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye friends, take care.